subscribe कीजिए हमारे चैनल study for Dreams को और study से related सबसे अच्छी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए bell icon पर क्लिक करें।
हेलो दोस्तों, आज हमारा जो QUESTION पेपर का टारगेट है वो है UP POLICE और ये बहुत ही ज़्यादा IMPORTANT QUESTION है। मैं आपको 36 QUESTION यहाँ पे करवाने वाला हूँ और उसमें से 30 QUESTION अगर आप लोगों ने सही अटैम्प्ट किए तो आपका सिलेक्शन श्योर है, ठीक है। ये मैं गारंटी देता हूँ, क्योंकि जो QUESTION मैंने लिए हैं वो वही QUESTION है जो आपके आगे आने वाले एग्जाम में देखने को मिलेंगे आपको। तो ये QUESTION जो है ज़रूर देखिए इसका वीडियो और देखिए कि कैसे कैसे QUESTION जो है आएंगे, कैसा पेपर आपका आता है। अब सबसे पहले आप अगर आपके दिमाग में आ रही होगी एक बात, वो ये आ रही होगी कि ऐसे कौन से पेपर उठा लिए या फिर ऐसा कौन सा QUESTION उठा लिया कि जो है आगे आने वाले एग्जाम में दिखेगा। तो इसकी सोर्सिंग की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो मैंने लिए हैं इसमें लास्ट ईयर के पेपर के कुछ QUESTION और उसके अलावा उस लास्ट ईयर के जो पेपर पूछे गए हैं उसमें से जिन टॉपिकों से QUESTION सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं वो ये दो चीज़ें मैंने इंक्लूड की हैं। तीसरा आपका CURRENT AFFAIRS का पार्ट होता है, तो वो भी मैंने यहाँ इंक्लूड किया है। तो अगर आपको सक्सेस पानी है, अगर आपको UP POLICE में एग्ज़ाम फाइट करना है भैया, अगर वर्दी लगानी है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। और इस पे जो है आपको जैसे QUESTION अगर आपको देखने को मिलेंगे उसमें से अगर 30 QUESTION आपने जो है अटेम्प्ट कर लिए तो भैया कमेंट में लिखिएगा कि हाँ हमने जो है वो कर लिए हैं, और आगे मैं फिर और भी वीडियो आपको प्रोवाइड करूँगा। तो चलिए करते हैं शुरू और देखते हैं पहले QUESTION से। यहाँ पे जो है मैं QUESTION लेके आने वाला हूँ, उसमें मैं आपको ऑप्शन भी बताऊंगा। ऑप्शन मतलब ऑप्शन के साथ में जो मैं उसको जो है वो कनेक्ट करूंगा एक दूसरे को, ताकि आपको अच्छे से याद रहे और आप कभी ना भूलें। सबसे पहले QUESTION जो है वो वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है, ये QUESTION है। तो दोस्तों वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा जो है वो 21% होती है, ठीक है, 21% जो है वो मात्रा होती है ऑक्सीजन की। उसके अलावा अगर बात करें तो अन्य गैसों की तो 78% भाई नाइट्रोजन होती है, ठीक है, 78% नाइट्रोजन होती है, ठीक है, और 21% जो है वो ऑक्सीजन होती है। उसके अलावा मैं ये भी बता दूं आप लोगों को, ठीक है, एक और बात बता देता हूं आप लोगों को, क्या 78% नाइट्रोजन हो गई, 21% ऑक्सीजन हो गई, 0.3% जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड होती है और 0.93% जो है वो ऑर्गन होती है, ठीक है, 0.93% जो है वो होती है ऑर्गन गैस, ठीक है। तो ये जो है चार गैसें मुख्यतः पाई जाती हैं, ठीक है, ये चार गैसें मुख्यतः पाई जाती हैं। अब जो है अगले QUESTION की बात करते हैं, आर्यभट्ट क्या थे? आर्यभट्ट की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हैं चिकित्सक, चित्रकार, अकुल शास्त्री या फिर वैज्ञानिक। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो है यहाँ पे मैंने QUESTION इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि यहाँ पे एक ऑप्शन ऐसा दे दिया गया है कि वो जो है आपको कंफ्यूज कर देगा, और ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया था UP POLICE में, इसलिए मैंने इस QUESTION को यहाँ पे रखा। अकुल शास्त्री का मतलब होता है दोस्तों जो मैथ का ज्योतिषविद होता है या फिर जिसको गणितज्ञ बोलते हैं ना, उसको हम बोलते हैं अकुल शास्त्री। तो आर्यभट्ट वही तो थे, तो ये इसका करेक्ट आंसर था।
अब बात करते हैं कि आर्यभट्ट के बारे में, तो तीन सौ अठानवे ईस्वी में भाई इनका जन्म हुआ, ठीक है, प्राचीन भारत में और महाराष्ट्र में हुआ था, ठीक है, महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ। उसके अलावा मैं और बात करूं इनके लिए तो इन्होंने जो है वो पाई का संनिकट मान दिया था, पाई तीन पॉइंट एक चार जो मान होता है वो संनिकट मान इन्होंने दिया था। और उसके अलावा इन्होंने शून्य का आविष्कार किया, ठीक है, तो ये इनकी उपलब्धि थी, ठीक है। और उसके अलावा अगर ऑप्शन की बात करें दोस्तों, ऑप्शन में यहाँ पे दिया गया है, आपको पूछ ले कि प्राचीन भारत के चिकित्सक के बारे में, तो ये जो है ना सुश्रुत इसका आंसर होगा। चिकित्सक के बारे में अगर पूछे तो सुश्रुत जो है इसका राइट आंसर होगा। सुश्रुत कौन थे? सुश्रुत जो है आपने सुना होगा कि प्लास्टिक सर्जरी का जो, जो जनक माने जाते हैं वो भारत से ही हैं, तो सुश्रुत जो है वो इसके जो है वो जनक माने जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले प्लास्टिक सर्जरी के रूप में उन्होंने ही जो है इस विधि को लेकर के आए थे और ये जो है ऐसा हमारे इतिहास में बताया जाता है। नेक्स्ट QUESTION की बात करते हैं दोस्तों, और बहुत ही ज़्यादा IMPORTANT है, अगर आप लोग लास्ट तक देखोगे तभी जो है आप लोग सक्सेस पा पाओगे। अगला QUESTION, भारत का कौन सा प्रदेश जो है वो रबर का सबसे अधिक उत्पादक है? तो दोस्तों यहाँ पे जो है केरल इसका राइट आंसर है, ठीक है। मेरे QUESTION बताने से पहले जो है आप लोग आंसर दे दिया करो, ठीक है। तो केरल जो है वो इसका राइट आंसर है। केरल की बात करें तो केरल में जो है वो सबसे ज़्यादा मसाले भी उत्पादित होते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों इसकी और बात कर लेते हैं, तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु की राजधानी की बात करते हैं तो चेन्नई इसकी राजधानी है। बनवारी लाल पुरोहित जो है वो यहाँ के राज्यपाल हैं और पलाना स्वामी जो हैं वो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। आंध्र प्रदेश की भी मैं बात करूँ दोस्तों तो आंध्र प्रदेश की हैदराबाद राजधानी हो गई, राज्यपाल नरसिम्हा राव हो गए और चंद्रबाबू नायडू जो है वो वहाँ के मुख्यमंत्री हो गए। और ये केंद्र शासित केंद्र सरकार के साथ जो है इनके काफ़ी ज़्यादा साठ गांठ रही इस बार, काफ़ी ज़्यादा चर्चा में इस वजह से ये रहे। उसके अलावा केरल की अगर मैं बात करूँ, केरल के फैक्ट की, तो त्रिवेंद्रपुरम जो है केरल की राजधानी है, ठीक है। शांत शिवम जो है यहाँ के राज्यपाल हैं और पिनरैया विजयरयन जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। फिर उसके अलावा महाराष्ट्र की भी बात कर लेते हैं, जब इतनों की बात कर ली तो महाराष्ट्र की भी कर लेते हैं भाई, ठीक है, क्योंकि QUESTION तो कहीं से भी पूछ सकता है ना। तो मैं यहाँ पे इसीलिए तो ऑप्शन भी मैंने ऐसे ही सेट किए कि मैं आपको जो है इसी वीडियो में सब कुछ बता सकूँ। तो महाराष्ट्र की अगर बात करें तो मुंबई जो है महाराष्ट्र की राजधानी है, ठीक है। विजय सागर राव जो है यहाँ के राज्यपाल हैं और देवेंद्र फर्नांडिस जो है यहाँ के मुख्यमंत्री है। तो चारों के बारे में मैंने आपको बता दिया। आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो भाई वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। अगला QUESTION जो है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा जो है उत्तर प्रदेश की दूसरी राज्य भाषा है? तो भाई यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं अंग्रेजी, भोजपुरी, उर्दू या फिर HINDI. तो भाई उर्दू जो है ना इसका करेक्ट आंसर है। अब इसको याद कैसे करना है ऐसे मैं बताता हूँ। देखिए भाई एक बात सोच लीजिए कि आपने जो है आपको इतना तो पता है कि मुगल काल जो है उनका जो पूरा डेरा रहा था वो UP में ही रहा था, ठीक है। आगरा जो है उनका गढ़ था, ठीक है, आगरा उनकी राजधानी रही, आगरा में उन्होंने किला भी बनाया मुगल काल ने। तो मुगल काल जो है वो, मुगल काल की बात करें तो मुगल काल में जो है उर्दू को थोड़ा बढ़ावा मिला था, ऐसे हम रिलेट कर सकते हैं। और उसके अलावा ऐसे भी रिलेट कर सकते हैं कि UP में सबसे ज़्यादा मुस्लिम है, ठीक है, ये ऐसे भी रिलेट कर सकते हैं। तो मुस्लिम जो है उनका झुकाव उर्दू की तरफ ज़्यादा रहता है, तो उस हिसाब से जो है उर्दू जो है वहाँ की द्वितीय राज्य भाषा है। अंग्रेजी कहाँ की राज्य भाषा है अगर मैं आपको पूछूं तो नागालैंड की जो है वो राजकीय भाषा जो क्या है, राज्य भाषा जो है क्या है, ठीक है, राज्य भाषा तो नागालैंड की अंग्रेजी। भोजपुरी की बात करें तो भाई बिहार की है ना, ये राज्य भाषा है। और HINDI की बात करें तो भाई ये हरियाणा और राजस्थान दोनों की ही राज्य भाषा है, ठीक है। तो ये जो है ऑप्शन भी मैं आपको बता रहा हूँ, इससे अच्छा आपको कहीं नहीं मिलेगा। आपको जो भी डाउट रहे आप पूछ सकते हैं। अगली बात करें भाई ब्रिटेन की मुद्रा क्या है, तो ब्रिटेन की मुद्रा की अगर बात करें डॉलर, पौंड, दिनार या फ्रैंक, तो ब्रिटेन की मुद्रा भाई पौंड है, पौंड इसका राइट आंसर है, ठीक है, पौंड इसका राइट आंसर है। अब डॉलर की अगर हम बात करें तो डॉलर जो है वो अमेरिका का डॉलर जो है वो भारत के मुकाबले सबसे महंगा है, यूएसए, ठीक है, United State of America dollar जो है भारत के मुकाबले सबसे ज़्यादा महंगा होता है, ठीक है। तो इसके बारे में भी एक QUESTION आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट QUESTION की बात कर लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है वो उत्तर प्रदेश का सीमांतवर्ती राज्य है? तो पंजाब, राजस्थान, हरियाणा और बंगाल। तो इसका सीमांतवर्ती जो राज्य है वो राजस्थान इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। राजस्थान जो है वो इसका सीमांतवर्ती राज्य है, ठीक है। ये जो है काफ़ी IMPORTANT है ये भी QUESTION, और MOST IMPORTANT है क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन जो दिए गए हैं उससे आप कंफ्यूज हो सकते हैं। नेक्स्ट QUESTION, रुपए की तुलना में किस विदेशी मुद्रा का अधिकतम मूल्य होता है? तो यहाँ पे अभी मैंने आपको बताया था कि यूएसए डॉलर जो होता है उसकी कीमत सबसे ज़्यादा होती है भारतीय रुपए के मुकाबले। चाहे वो अब की बात करें कि रुपया जहाँ पचहत्तर रुपये के आसपास, एक डॉलर जो है वो पचहत्तर रुपये के आसपास जो है हो गया है, तो तब भी जब सबसे ज़्यादा महंगा है यूएसए डॉलर, और पहले भी महंगा था, ठीक है। तो अगला QUESTION जो है बात करते हैं, भारत में कितने वर्ष के बाद में जनगणना होती है? भारत में जो है ना प्रत्येक, जब आपको पता है कि पहले जनगणना हमने जो है हम अभी से जो यंग जनरेशन है 24-25 साल के, उनको पता है कि पहली जनगणना हमने 2001 में देखी, उसके बाद 2011 में देखी। तो इससे आपको पता चल जाता है कि 2011 में जो है जनगणना हुई और उससे पहले 2001 में हुई, मतलब 10 वर्ष के अंतराल पे होती है। अब जनगणना से related मैं एक दो फैक्ट और भी बता देता हूँ आपको। सबसे पहले जो है ना जनगणना अठारह सौ बहत्तर में की गई थी, सबसे पहले अठारह सौ बहत्तर। उस टाइम में गवर्नर GENERAL कौन थे? मियो थे, ठीक है, मियो। सबसे पहले गवर्नर GENERAL कौन थे? मियो थे। उसके बाद अगर बात करें तो अठारह सौ इक्यासी जो है, अठारह सौ इक्यासी से रेगुलर जनगणना होने लगी, और उस टाइम में गवर्नर कौन थे? लॉर्ड रिपन, ठीक है, लॉर्ड रिपन जो है वो गवर्नर GENERAL थे। उस टाइम से लगातार हो रही है, अठारह सौ इक्यासी में, फिर इक्यानवे में, फिर उन्नीस सौ एक में, फिर उन्नीस सौ ग्यारह में, फिर उन्नीस सौ इक्कीस में, इस तरह से। तो उससे जो है वो लगातार होने लग गई जनगणना। अब बात करते हैं अगले QUESTION की। अगले QUESTION की बात करते हैं तो भारत में प्रधानमंत्री के लिए न्यूनतम आयु कैसे कितनी होती है? तो इस QUESTION को मैं आपको ऐसे रटा दूंगा कि आप कभी ज़िंदगी में नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो कैसे, देखिए, अगर बात करते हैं, अगर आपको इतना पता है कि जो चुनाव हमारा जो लोकसभा का जो सदस्य बनता है वो 25 साल की उम्र में बन सकता है, मतलब चुनाव लड़ सकता है 25 साल की उम्र का। लोकसभा सदस्य बनने के लिए 25 साल की उम्र चाहिए आपको। अगर आपको इतना पता है कि 25 साल की उम्र चाहिए तो आपको ये भी पता होगा कि जो प्रधानमंत्री होते हैं वो लोकसभा के ही सदस्य होते हैं, ठीक है। तो जब लोकसभा का सदस्य होता है और लोकसभा का जो व्यक्ति होता है वो 25 साल में चुनाव लड़ सकता है, तो इसका मतलब है कि प्रधानमंत्री की आयु कितनी होगी, 25 साल। उसके बाद अगर बात करते हैं, अगर आपको राज्यसभा का नहीं पता है तो राज्यसभा जो है उसकी 30 साल उम्र होती है राज्यसभा का चुनाव लड़ने के लिए, और राज्यसभा में जो है वो दो तिहाई सदस्य जो है वो प्रत्येक साल रिटायर हो जाते हैं, ठीक है। अगली बात जो है 35 वर्ष की बात करें तो 35 वर्ष की आयु किसके लिए चाहिए, तो 35 वर्ष की जो आयु है भाई राष्ट्रपति के लिए चाहिए, उपराष्ट्रपति के लिए चाहिए और राज्यपाल के लिए, तीनों के लिए 35 साल की उम्र होनी चाहिए, ठीक है। एक QUESTION और पूछा जाता है कि ऐसा कौन व्यक्ति है जो उस सभा का सदस्य ना होते हुए भी मतलब सभापति होता है, तो उपराष्ट्रपति जो है ना इसका राइट आंसर हो जाएगा। उपराष्ट्रपति जो है ना लोकसभा सॉरी राज्यसभा जो है उसका सदस्य नहीं होता है, फिर भी उसका सभापति होता है, और उसको तनख्वाह जो मिलती है वो भी राज्यसभा के उपसभापति बनने के लिए ही मिलती है, ठीक है। तो IMPORTANT QUESTION है भाई, वीडियो को देखते रहिए और चैनल को subscribe कर लीजिएगा अगर आप लोगों को नहीं, अगर, अगर अभी तक subscribe नहीं किया तो आने वाले और भी वीडियो आपको देखने को मिलेंगे अगर आप लोग ऐसे ही वीडियो पाना चाहते हैं तो पेपर से पहले। अगला QUESTION जो है बहुत चर्चित पुस्तक है स्टेनिक वर्सेस का लेखक कौन है, तो इसका राइट आंसर जो भाई सलमान रुश्दी जो है वो इसका करेक्ट आंसर है, और ये बहुत ही IMPORTANT है, ठीक है, बहुत ही IMPORTANT QUESTION है ये, ठीक है। अब इसके related मैं और भी फैक्ट बताता हूँ सलमान रुश्दी से related. इनकी जो है और फेमस बुक की बात करें तो मिडनाइट चिल्ड्रन आई थी एक, तो मिडनाइट चिल्ड्रन कब आई थी, 1981 में, ठीक है। और उसके अलावा एक और बुक आई थी द गोल्डन हाउस, ठीक है, द गोल्डन हाउस इनकी बुक थी, ये भी IMPORTANT है। तो तीन बुक हमें पता चल गई, सिनेटिक वर्सेस और उसके अलावा द गोल्डन हाउस और मिडनाइट चिल्ड्रन जो 1981 में आई थी। ये तीन बुक बहुत फेमस है, इनमें से QUESTION पूछे तो गलत नहीं करना है मेरे भाई, गलत नहीं करना है। अगला जो है QUESTION की बात कर लेते हैं, अगला QUESTION की बात करते हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा IMPORTANT है। इस QUESTION में जो है आपको कम से कम भी 15 से 20 QUESTION रटा दूंगा मैं। ये बारहवां नंबर जो QUESTION है इसमें से आपको 15 से 20 QUESTION मैं आपको रटाने वाला हूँ। कैसे, देखिए, पानीपत का जो तृतीय युद्ध हुआ था वो किस किस के बीच में लड़ा गया था। सबसे पहले जो है पानीपत के तीन युद्धों के बारे में बात करते हैं भाई, तो तीनों युद्धों के बारे में पूछ लिया जाता है। सबसे पहला जो युद्ध हुआ था वो 1526 में हुआ था, किस किस के बीच में, बाबर और इब्राहिम लोदी, ठीक है, बाबर और लोदी के बीच में, ठीक है, 1526 में। दूसरा जो युद्ध हुआ पानीपत का वो कभी किस किस के बीच में हुआ, अकबर और अकबर और हेमू के बीच में, ठीक है, अकबर और हेमू के बीच में कब लड़ा गया? 1556 में, ठीक है, दूसरा हो गया। तीसरा जो हुआ ये हो गया ये अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में, ये कब हुआ? ये हुआ था 1761 में, 1761 में हुआ था, ठीक है। तो ये तो हो गए पानीपत के तीन, पहला 1526, दूसरा सौ पंद्रह सौ छप्पन और तीसरा 1761 में, ठीक है। ये आपको ध्यान होने चाहिए। अब बात करते हैं हम ऑप्शन की। मराठों और अंग्रेजों के बीच में कौन सा युद्ध हुआ? मराठों और अंग्रेजों के बीच में युद्ध की बात करें तो देखिए ये QUESTION, ये जो है मैं आपको रटा दूंगा, आज तक आपको याद नहीं हुआ होगा। आंग्ला मराठा युद्ध आपने सुना होगा, आंग्ला मराठा युद्ध सुना है ना मेरे भाई, जरूर सुना होगा, आप पढ़ने वाले बच्चे हो, आपने जरूर सुना होगा, ठीक है। आंग्ला मराठा युद्ध, आंग्ला मराठा युद्ध जो है उसका आंग्ला से रिलेट करते हैं अंग्रेजों को और मराठा से तो मराठा हो ही गए। तो ये भी तीन युद्ध हुए थे, पहला, दूसरा और तीसरा, तीन युद्ध हुए थे ये। पहला युद्ध जो हुआ वो 1775 से लेकर के 1775 से लेकर के 82 तक, ठीक है। दूसरा जो हुआ ना वो 1803 से लेकर के और कब तक हुआ, 5 तक, ठीक है, 1805 तक। और तीसरा जो हुआ ना वो हुआ था हमारा 1817 से लेकर के 19 तक, ठीक है, 1817 से 19 तक हुआ था। तो ये जो है बहुत ही IMPORTANT QUESTION है, इसमें कितने चीज़ें मैंने रटा दी। और भी अंग्रेजों और, सॉरी मुगलों और शेरशाह के बीच में कौन सा युद्ध हुआ? तो देखिए सबसे पहले आपको एक QUESTION पूछा जा सकता है, कौन सा, कि शेरशाह सूरी किसके समकालीन थे? तो हुमायूं के समकालीन थे, ठीक है। हुमायूं जो है हमारा जो मुगल काल का जो सल वो था शहंशाह था हुमायूं, उसके समकालीन थे ये। शेरशाह सूरी जो थे वो भारतीय पठान शासक थे, ये आपको पूछा जा सकता है। दूसरा, इनके बीच में जो सबसे बड़ा युद्ध हुआ, इनके बीच में बहुत सारे युद्ध हुए। हुमायूं का तो पूरा शासनकाल ही मतलब शेरशाह सूरी के साथ चला गया, ठीक है। शेरशाह सूरी ने इनको जीने ही नहीं दिया, ठीक है। तो इन्होंने 1530 में गद्दी संभाली और 1540 तक जो है इन्होंने खूब युद्ध किए हैं। तो बेलग्राम का जो युद्ध सुना होगा आपने, ठीक है, जो बच्चे पढ़ने वाले हैं उन्होंने सुना होगा, पक्का सुना होगा बेलग्राम का युद्ध, ठीक है। बेलग्राम का युद्ध अगर नहीं भी सुना है कोई बात नहीं, मैं बता रहा हूँ ना। बेलग्राम का युद्ध कब हुआ था? 1540 में, और ये हुआ था हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में, ठीक है। तो ये जो है आपको पता हो गया, ठीक है। उसके बाद शेरशाह सूरी की अगर मैं बात करूँ तो इनका ये भी पूछा जा सकता है मकबरा कहाँ था भाई? तो सासाराम बिहार में रोहतास डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पे इनका मकबरा है। मैं भी गया हुआ हूँ, मकबरे पे नहीं गया मैं तो, अपने कहीं दोस्त में दोस्त के साथ गया था, पर वहाँ पे इनका मकबरा है, मैंने देखा था, तो मुझे तो ऐसे ही याद रह गया, ठीक है। तो मैंने वो भी बता दिया आपको। उसके अंदर ग्रैंड ट्रैक रोड जो बनाई गई, जीटी रोड, ठीक, हाईवे 1 और 2 को मिलाकर के जो बनी है, ठीक है, वो भी इन्होंने ही बनाई थी, ठीक है, वो भी इन्होंने ही बनाई थी। भारत की पहली जीटी रोड जो है शेरशाह सूरी ने ही बनाई थी, तो ये भी IMPORTANT हो गया। अब बात करते हैं अंग्रेजों और फ्रांसीसी के बीच में। तो भाई अंग्रेजों और फ्रांसीसी के बीच में ना तीन युद्ध मोटे मोटे हुए, ठीक है, तीन युद्ध। कौन सा? एक तो कर्नाटक का हुआ, कर्नाटक युद्ध, ठीक है। और कर्नाटक युद्ध में तीन युद्ध हुए, पहला, दूसरा और तीसरा, ठीक है। भाई बहुत IMPORTANT चीज़ें बता रहा हूँ, ध्यान से सुन लेना, ठीक है, बहुत IMPORTANT है ये QUESTION. सत्रह सौ चौहत्तर सॉरी 1744 जो है वो पहला 1744 से 48 तक, दूसरा जो हुआ ना वो 1750 से सत्रह सौ चौवन तक, ठीक है, और तीसरा जो है ना 1756 से लेकर के सत्रह तक, ठीक है, ये ये हुआ। तो ये भाई बहुत IMPORTANT QUESTION है। तो हमने जो है कम से कम मेरे को लगता है कि 25 QUESTION से ऊपर निकल गए हम तो इसमें। हमने तो कितने युद्ध डिस्कस कर लिए और कम से कम नौ तो युद्ध हमने डिस्कस कर लिए, उनकी डेट डिस्कस कर ली, किसके साथ हुआ वो डिस्कस कर लिया, ठीक है। तो इतनी चीज़ें भाई हम, मेरे को तो नहीं लगता आपको एक साथ कोई प्रोवाइड कराता होगा, ठीक है। तो आप जो है ना वीडियो को लाइक कीजिए भाई अगर पसंद आ रही है तो, और अपने कमेंट भी ज़रूर लिखिए ताकि आगे भी आपको वीडियो मिलती रहे। अगला बात करते हैं, रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? तो अमोनिया, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरीन या फिर हाइड्रोजन। तो रेफ्रिजरेटर में जो है वो यूज़ कौन सी गैस का किया जाता है? दो QUESTION बनते हैं, यूज़ कौन सी गैस का किया जाता है या जो है रेफ्रिजरेटर कौन सी गैस मुक्त करता है। तो अमोनिया तो यूज किया जाता है उसमें, और क्लोरीन या क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है वो मुक्त करता है। दो अलग अलग चीज़ें हो गई, ठीक है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन के रिलेटेड एक और आपको QUESTION देखने को मिलेगा। वो QUESTION क्या होगा? वो QUESTION आपको ये देखने को मिलेगा कि जो हमारी ये होती है, बात करते हैं ओजोन परत जो होती है, वो ओजोन परत को सबसे ज़्यादा नुकसान किससे होता है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन से ही होता है, ठीक है। वो आपने पढ़ा होगा, तो अगर नहीं भी पढ़ा तो कोई बात नहीं, मैंने बता दिया तब पढ़ लिया आपने, क्या हो गया, पढ़ा तो अभी तो पता चल गया ना आपको, ये IMPORTANT है, ठीक है। तो बहुत ही IMPORTANT QUESTION बता रहा हूँ भाई, ठीक है। UP POLICE का एग्जाम तो मैं क्लियर करवा के रहूँगा, ठीक है। अगला QUESTION की बात करते हैं, नागार्जुन सागर परियोजना जो है वो किस नदी पर बनी हुई है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं गंडक, कोसी, कृष्णा और महानदी। तो सबसे पहले गंडक की बात करते हैं, बिहार और नेपाल की सीमा पे स्थित है और लंबी जो है ना 1320 किलोमीटर आई है, ठीक है। कोसी नदी की बात करते हैं ना तो बिहार का शोक है ये कोसी नदी, सबसे ज़्यादा मार्ग परिवर्तित करती है ये, इसलिए जो है बिहार में बाढ़ लेके आती है। कृष्णा नदी की अगर बात करूँ तो 1290 किलोमीटर है कृष्णा नदी और महाबलेश्वर से निकलती है। कितनी चीज़ें बता दी, इतनी बताएगा कोई ना, मतलब ही नहीं, ठीक है। और एक साथ ही एक ही जगह मिल रही है, कितना कहाँ सर्च मारते फिरोगे यार, कौन कौन सी बुक पढ़ोगे, ठीक है। मैं बता रहा हूँ, महानदी जो है उड़ीसा में स्थित है, हीराकुंड बांध इसी पे है, उड़ीसा में स्थित है। और काफ़ी बार पूछा जाता है कि हीराकुंड बांध जो है वो कौन सी नदी पे स्थित है, तो ये जो है कहाँ पे स्थित है भाई, ठीक है, महानदी में। मेरे दोस्तों आप जो है मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा, गारंटेड, ठीक है। कौन सा विटामिन है जो घाव भरने में सहायक होता है? देखिए यहाँ पे जो है ना ऑप्शन ही ऐसे सिलेक्ट करके दे दिए भाई, तुम गलत कर ही नहीं सकते, ठीक है। मैं कहता हूँ तुम गलत कर ही नहीं सकते, तुमने दस परसेंट भी पढ़ा है ना भाई, गलत कर ही नहीं सकते। देखो कैसे, देखो यहाँ पे ऑप्शन ऐसे दिए हैं ओ, ए और ए बी, ठीक है। तीन ऑप्शन तो भाई ब्लड ग्रुप के दे दिए, और तीसरा जो चौथा दिया है ना वो सी दिया है, वो सी क्या है, विटामिन है। तीन तो ऑप्शन ही ब्लड ग्रुप के दे दिए भाई, तुमको पता है कि ब्लड ग्रुप के ऑप्शन और QUESTION विटामिन का है, तो कहाँ से जो है वो ब्लड ग्रुप का आंसर टिक करोगे, सी ही करोगे भाई, पक्का गारंटी। तो ऐसे ही तो बोल रहा हूँ कि सिलेक्शन श्योर है भाई तुम्हारा सिलेक्शन, मैं मेरे से पढ़ोगे तो सिलेक्शन श्योर, ठीक है। मतलब ही नहीं है कि तुम जो है ना गलत कर दो, चलो कोई बात नहीं है।
कौन सा वर्ग जो है, कौन सा रक्त वर्ग जो होता है ना, वो जो है वो सभी मनुष्यों को रक्त दे सकता है। अब यहाँ पे जो है ना एक चीज़ क्रिएट करती है, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन जो है ना वो सारे ही ब्लड ग्रुप के दे दिए, कोई बात नहीं भाई, इसको भी मैं ऐसे रटा दूंगा, आप जो है ना कभी ज़िंदगी में नहीं भूलने वाले। कैसे, देखिए बी और ए दोनों दिख रहे हैं आपको, और इसमें जो है ना ए बी दोनों दिख रहा है, ठीक है। तो इतना तो पता होगा कि इन तीनों का कोई ना कोई तो रिलेशन है, ठीक है, कोई ना कोई तो रिलेशन है। तो ए बी जो होता है ना भाई, क्योंकि उसमें ए बी और बी भी है, एक आदमी होता है, ठीक है, एक आदमी नहीं, एक बच्चे की बात करते हैं, एक बच्चा होता है, माँ बाप के बीच में एक होता है, तो उसको माँ का भी प्यार मिलता है, बाप का भी मिलता है, ठीक है, मतलब मम्मी का और भी पापा का भी, दोनों का प्यार मिलता है, तो वो तो होता है। लेकिन बच्चा जो होता है ना वो बड़ा नटखट होता है, वो माँ की तरफ ही झुकाव होता है उसका, पापा की तरफ नहीं होता, ठीक है, उसको पता ही नहीं होता पापा क्या कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो है ना वो ए बी एक बच्चा है और जो है ना ए और बी उसके बाप है, माँ बाप है, ठीक है। तो ए बी जो है ना वो तो भाई दोनों को प्यार देते हैं, ठीक है, लेकिन ए और बी जो है ना वो तो दोनों को प्यार देते हैं, लेकिन ए बी जो है ना वो पूरा निकम्मा बच्चा है, वो ना तो ए को देता है और ना बी को देता है, ठीक है। तो इस हिसाब से जो है ना ए बी जो होता है ना उसको तो हम बोलते हैं सर्वग्राही, वो सभी से ले लेता है, ये ओ से भी ले लेता है, मतलब पड़ोसियों से भी ले लेता है, ठीक है, और देता किसी को भी नहीं, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके अलावा जो है ओ जो होता है ना वो भाई बहुत ही प्यारा और समाज सेवी है, पूरा सबको दे देता है, ठीक है, और सब उससे ले लेते हैं। तो ओ जो है ना वो इसका राइट आंसर है, ओ जो है ना वो सभी को दे दे, दे सकता है, तो ये पूरा समाज सेवी है, ठीक है, पूरा इस मतलब है ना पूरा समाज सेवा उठा रखी है इसने, तो बहुत ही कम लोग हैं हमारे देश में ओके, ठीक है। बहुत ही अच्छे से याद हो रहा होगा मुझे लगता है, इससे BEST अगर कोई पढ़ाने को मिल जाए आप बता देना भाई, मुझे है ना वीडियो में कमेंट बहुत बता देना कि ये पढ़ा रहे हैं आपसे बेहतर, ठीक है। इतनी सारी चीज़ें मैं आपको एक जगह बता रहा हूँ, नहीं मिलने वाली। चलो अगला है, यदि पृथ्वी का अक्ष झुका हुआ नहीं हो तो सूर्य की किरण केवल लंबवत पड़ती हैं। तो जैसे है ना ये जो है डायग्राम के थ्रू समझाता हूँ मैं आपको, ज़िंदगी में कभी नहीं भूलने वाले। कैसे, देखिए ये है हमारी पृथ्वी, ऐसे तो नहीं है भाई, लेकिन मेरे को तो डायग्राम ऐसा ही बनाना आता है, कोई बात नहीं मैं इसमें भी समझा दूंगा। ये जो है ना तेईस से एक बटा दो पे झुकी हुई है। अब सूरज है हमारा यहाँ पे, ठीक है, ये जो है ना किरण डालता है ऐसे, ठीक है, और एक रेखा है ये सीधी हमारी पृथ्वी की। अब ये जो किरण ऐसे डालता है तो ये जो एरिया है ना ये तो बच गया, यहाँ तो किरण पड़ने ही वाली नहीं, जब तक पृथ्वी घूम के इसकी तरफ नहीं आएगी तब तक इस पर किरण नहीं पड़नी ना भाई, इस पर किरण कहाँ पड़ेंगी, नहीं मतलब ही नहीं, कैसे किरण पड़ेंगी, नहीं पड़ेंगी। तो इस पर जब किरण नहीं पड़ेंगी तो क्या होता है कि जो है ना हमारे ऋतु परिवर्तन होते हैं, ठीक है, दिन रात होते हैं, ये है। अब जो है ना मान लीजिए इस पृथ्वी को ये बोल रहा है कि इस पृथ्वी को ऐसे कर दिया हमने, ये हो गई गोल, और ये जो है ना हमने ऐसे काट दिया, और यहाँ पे हमारा सूरज, ठीक है, ये जो है ना किरण डाल रहा है, ये अब जो है ना सीधी किरण डालेगा, ऐसे सीधी डालेगा, ठीक है, ऊपर भी डालेगा नीचे भी डालेगा, ठीक है। अब वो हिसाब रहा ही नहीं, यहाँ वाला हिसाब रहा ही नहीं। तो ये जो हमारे बीच में जो रेखा थी, ये हमारी जो बीच में रेखा थी, ये यहाँ पे रेखा थी, वो कौन सी थी? वो भूमध्य सागर, भूमध्य रेखा थी, ठीक है, भूमध्य रेखा थी। तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कि अगर भाई वो तेईस से एक बटा दो डिग्री कोण को हटा करके सीधा कर दिया जाए ना पृथ्वी को, तो भूमध्य रेखा पर पड़ेंगी, ठीक है, दिन रात होने ही बंद हो जाएंगे पृथ्वी पे। तो ऐसा इसीलिए जो है ना तेईस से एक बटा दो पे पृथ्वी जो है ना रखी है, ठीक है। बहुत कुछ सोच समझ के रखा है भाई जिसने भी रखा है, ठीक है, मज़ेदार है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे जो है ना ऑप्शन भी बहुत अजीब है। सूर्य जो दिया है, आपने कभी पढ़ा है सूर्य ग्रह है? कभी पढ़ा ना? कभी नहीं पढ़ा। आपने ये जरूर पढ़ा होगा कि जो है ना सबसे बड़ा तारे की अगर बात की जाए ना तो सूरज है, ठीक है, सूर्य जो है ना सबसे बड़ा तारा है, ये पढ़ा होगा, ठीक है, तो इसका पता होगा। अब जो है ना एक बार माइंड में सोचिए आंख बंद करके कि ना मतलब ऐसे कौन कौन से ग्रह हैं, ठीक है, मतलब पर अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि सूर्य से है ना दूर जाते हुए ग्रहों का क्रम बताइए, तो सिर्फ दस सेकंड के लिए सोचिए, आंख बंद कर लीजिए और सोचिए, ठीक है, मैं फिर बताता हूँ आपको। हाँ भाई सोच लिया, चलो कोई बात नहीं, अगर नहीं भी याद आया मैं बता रहा हूँ ना। देखो ये है हमारा सूरज, सूरज से हम दूर जाते हैं, ये सबसे पहले हो गया बुध, शुक्र, फिर उसके बाद में पृथ्वी, फिर उसके बाद में मंगल, ठीक है, उसके बाद में आ गया बृहस्पति, सबसे बड़ा ग्रह, ठीक है, सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति, फिर उसके बाद में आ गया शनि, फिर यम, अरुण, फिर वरुण, ठीक है, ये ग्रह आ गए। तो ये जो है ना बढ़ता हुआ क्रम है, बढ़ता हुआ नहीं सॉरी, पृथ्वी से दूर जाता हुआ क्रम है, ऐसे बोल सकते हैं, पृथ्वी से दूर जाता हुआ। कौन सा कौन सा, ये हो गया सूरज, उसके बाद में ये हमारा ये सूरज है, ठीक है, ऐसे एक बार फिर करते हैं, ये हो गया हमारा सूरज, ये हो गया बुध सबसे छोटा ग्रह, फिर उसके बाद में शुक्र, फिर उसके बाद में पृथ्वी, फिर उसके बाद में मंगल, फिर उसके बाद में बृहस्पति, ठीक है, उसके बाद में शनि और फिर अरुण और वरुण, ठीक है, ये हो गए हमारे आठ ग्रह। आठ ग्रह हैं हमारे वायुमंडल में, ठीक, मतलब हमारी जो क्या बोलते हैं यूनिवर्स बोलते हैं, ठीक है, उसमें आठ ग्रह हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये भी अगर पूछा जाए कि कितने ग्रह हैं तो आठ ग्रह हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, ठीक है, मंगल, उसके बाद में बृहस्पति, फिर उसके बाद शनि, फिर अरुण और फिर वरुण, ठीक है, हो गया याद, ठीक है, अब नहीं भूलने वाले भाई। अगर भूल भी जाओ ना कोई बात नहीं, बोल दिया करो, कमेंट में लिख दिया करो, दस बार क्लास दे देंगे यार, तुमको पढ़ाने के लिए तो बैठे हैं हम यहाँ पे। अगला QUESTION है, श्वेतांबर और दिगंबर जो है वो किस धर्म से संबंधित है? तो दोस्तों यहाँ पे ना दिया हुआ है, ठीक है, बौद्ध, जैन, हिंदुत्व या सिख धर्म। तो देखिए अब मैं आपको याद दिलाता हूँ, देखिए बौद्ध धर्म जो है ना वो तो कौन है, बौद्ध धर्म से संबंधित कौन है, गौतम बुद्ध है, ठीक है, जिन्होंने बौद्ध धर्म जो है वो बनाया। तो उसमें जो है ना बौद्ध भिक्षु होते हैं, तो वो होते हैं इससे संबंधित, उसके अलावा तो कोई होता नहीं, ठीक है। जैन धर्म जो है ना वो दो हिस्सों में बट गया था भाई, आपने काफ़ी बार ऐसे नहीं देखा, रोड पे जो जा रहे होते हैं, रोड पे जा रहे होते हैं या फिर आपको पैदल यात्रा करते हैं ज़्यादातर ये, एक तो होते हैं कि जो नंगे बाबा होते हैं, ठीक है, वो नग्न अवस्था में हमेशा रहते हैं, वस्त्र धारण नहीं करते, ठीक है, तो वो तो होते हैं, कौन से होते हैं, दिगंबर होते हैं, ठीक है। और श्वेतांबर कौन से होते हैं? जो सफ़ेद कपड़े पहनते हैं, जो मुंह पे पट्टी रखते हैं, वो होते हैं श्वेतांबर। तो जैन धर्म जो है ना वो दो में बट गया, एक श्वेतांबर और दिगंबर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो है नेक्स्ट QUESTION देखते हैं, ठीक है, कितने QUESTION अभी तक सही किए ध्यान रखिए। अगला QUESTION है, निम्नलिखित में से भारतीय नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारतीय नेपोलियन न समुद्रगुप्त को कहा जाता है। क्यों? क्योंकि समुद्रगुप्त के कुछ ऐसी ही नीतियां थी जैसी नेपोलियन की थी, ठीक है, ये काफ़ी बार जैसे नेपोलियन की नीति थी। अच्छा, एक और QUESTION पूछा जाता है, man of destiny, man of destiny Napoleon को कहा जाता है। वो ऐसा आदमी था जिसके साथ हमेशा किस्मत रहती थी, ऐसा बोला जाता है, ठीक है, तो मैन ऑफ डेस्टिनी उसे कहा जाता है। अगला QUESTION है भाई, बहुत ही IMPORTANT है ये QUESTION में तो बहुत सारी चीज़ें आपको निकलनी आने वाली है। पचास रुपये के नोट पे किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो पचास रुपये के नोट पे किसके होंगे? गवर्नर रिजर्व बैंक के होंगे, ठीक है। और अभी गवर्नर रिजर्व बैंक कौन है? उर्जित पटेल है। और कौन से हैं? चौबीसवें गवर्नर GENERAL, ये भी पूछा जा सकता है चौबीस में, ठीक है। एक ही QUESTION में कितनी चीज़ें बता दी यार, अब इससे ज़्यादा तो आपको कोई बताएगा ना, मतलब ही नहीं, कोई नहीं बताने वाला। चौबीस में जो है वो है। अब देखते हैं अगला, हाँ एक और बात बता दूं, एक रुपए के नोट को छोड़ करके ना सभी पे ही जो है ना वो गवर्नर GENERAL के हस्ताक्षर होते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट QUESTION की बात करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट की अगर बात करें ना तो माइक्रोसॉफ्ट के किंग किसे कहा जाता है? तो बिल गेट को कहा जाता है, बिल गेट, ठीक है, जिसको आपने सुना होगा UP और बिहार में तो उनका खास संबंध है, आप लोग कैसे भूल सकते हो भाई। पोलियो को, पोलियो से मुक्त किया उन्होंने बिहार को, ठीक है, तो आपके तो पास में ही आके गए हैं, अभी आए थे 2018 में भी, 17 में आए थे लास्ट में, ठीक है, तो इनको तो आप नहीं भूल सकते। हर एक विंडो में आप कंप्यूटर की विंडो जो है वो उन्हीं की है, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट की। तो उनको जो है ना बिल गेट ही उनके संस्थापक है, तो बिल गेट संस्थापक है तो माइक्रोसॉफ्ट से भी बात कर लेते हैं भाई, जब वो हमारे बारे में इतना सोचते हैं तो हम भी उनके बारे में थोड़ा बहुत तो डाटा रखें ही ना। तो माइक्रोसॉफ्ट जो है उसकी स्थापना चार अप्रैल को की गई, चार अप्रैल 1975 न्यूयॉर्क में, ठीक है, चार अप्रैल 1975 को न्यूयॉर्क जो है उसका मुख्यालय है। इतनी सी चीज़ें तो याद रख सकते हैं यार, ठीक है, जो आदमी पूरी इंडिया को याद रखे हुए है उसके बारे में इतनी चीज़ें याद नहीं रख सकते, ना ना हम इतने जलील नहीं हो सकते, मतलब नहीं। चलो अगला देखते हैं, कौन सी गैस जो है वायुमंडल में ओजोन स्तर को अपघटित करती है? आ गया QUESTION, ठीक है, जिसको हम फ्रिज से कर रहे थे ना, रेफ्रिजरेटर से बात कर रहे थे, आ गया। क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है ना भाई करेक्ट आंसर है इसका। क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है ना सबसे ज़्यादा ओजोन परत को अपघटित करती है, ठीक है। अटलांटिक महाद्वीप जो है ना उसके ऊपर जो है ना सबसे बड़ा ऐसे बोला जाता है, उसकी ओजोन परत जो है, ठीक है, वो पतली हो गई वहाँ पे, ठीक है, वो नुकसानदायक नुकसान हो रहा है, इसकी वजह से ग्लेशियर भी पिघल रही हैं। काफ़ी बार जो है ना ये चर्चा पे रहा है। अभी अमेरिका ने पीछे पता नहीं कितने देशों पे प्रतिबंध लगा दिया था, एसी पे, रेफ्रिजरेटर पे, इन पे, ठीक है, तो ये जो है IMPORTANT है। कार्बन डाइऑक्साइड भारत मनुष्य द्वारा छोड़ी जाती है शोषण के बाद, ठीक है। कार्बन मोनोऑक्साइड वाहनों से निकलने वाली जो गैस होती है ना वो कार्बन मोनोऑक्साइड होती है, ये भी पूछा जाता है। कार्बन मोनोऑक्साइड वाहनों से निकलने वाली गैस कौन सी होती है? कार्बन मोनोऑक्साइड, याद रखिए। गाड़ी चलाने से आप जाते हैं तो उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है भाई, ठीक है। मीथेन जो है वो कहाँ से, मीथेन गोबर गैस बनती है ना, आपने कितनी बार पढ़ा होगा, गोबर गैस जो बनती है ना उसमें मीथेन ही होती है। नेक्स्ट की बात कर लेते हैं, गैस एजेंसी द्वारा सिलेंडर में भर के दी जाने वाली कुकिंग गैस कैसी होती है? गैस एजेंसी द्वारा सिलेंडर में भर के दी जाने वाली गैस जो होती है ना वो द्रव के रूप में होती है। अब मैं आपको याद दिलाता हूँ कि कैसे आप याद रखेंगे। देखो अभी जो ना सूर्या कंपनी है, ठीक है, सूर्या कंपनी, ठीक है, ये होम अप्लायंस बनाती है, गैस चूल्हा वगैरह बनाती है। उन्होंने ना एक सिलेंडर डिजाइन किया भाई। वो सिलेंडर कैसा है, उसमें है ना जैसे हम बोतल के अंदर पानी देख सकते हैं ना, वैसे ही वो सिलेंडर है, ठीक है। वो हालांकि दूसरे मेटल्स का है, ठीक है, वो लोहे का नहीं है वो, लेकिन वो पायरेटेड है। उसके अंदर मतलब ऐसे लगता है कि जैसे पानी डाल के रखा हुआ है, लेकिन होती वो गैस है। तो उससे हम पता लगा सकते हैं कि हमारा सिलेंडर खाली होने वाला है, आधा हो गया या फुल फुल है, ठीक है। तो भाई बीच में है ना बाहर जो बच्चे रहते हैं, जो तैयारी करते हैं, जो सिलेंडर रखते हैं अपने रूम पे, उनके लिए बड़ी समस्या होती है। तो भाई खुशखबरी है तुम्हारे लिए। चलो अगला QUESTION की बात कर लेते हैं, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया की बात करें तो जयप्रकाश नारायण या फिर जवाहरलाल नेहरू या फिर मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद या इंदिरा गांधी। तो जवाहरलाल नेहरू जो है ना भाई करेक्ट आंसर है इसका, इन्होंने डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिखा था, ठीक, डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिखा था। इंदिरा गांधी जो है ना भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री रही हैं, भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री, विश्व की पहली महिला मुख्यमंत्री की अगर बात की जाए तो देवी देविका भंडारी जो है वो श्रीलंका की है, ठीक है। वो पहली प्रधानमंत्री, सॉरी प्रधानमंत्री रही हैं, भारत की पहली प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी। उसके अलावा एक दो QUESTION और भी बताऊं, फातिमा बीबी जो है वो सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश रही, ठीक है। और उसके अलावा जो है आ, चलो और दो तीन चीज़ें मैं आगे बताऊंगा आप लोगों को। अगले QUESTION की बात कर लेते हैं, ठीक है। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, ये है QUESTION बहुत ही ज़्यादा IMPORTANT. इसमें से मैं आपको कम से कम आठ से नौ QUESTION बता दूंगा इसी QUESTION में, ठीक है। चलो एक एक QUESTION गिन गिन के बताऊं। देखिए सबसे पहले तो नियुक्ति कौन करता है, पहला QUESTION हो गया तो राष्ट्रपति करता है। दूसरा QUESTION ये बनता है कि राज्यपाल कब तक अपने पद पर रह सकता है, तो इसका आंसर है कि जब तक राष्ट्रपति चाहे। दूसरा QUESTION हो गया। तीसरा QUESTION, राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है, तो राष्ट्रपति दिलाता है। तीन राष्ट्रपति नहीं सॉरी, जो उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होता है ना वो दिलाता है उस राज्य का। तीन QUESTION. चौथा QUESTION, मुख्यमंत्री को शपथ कौन दिलाता है, राज्य राज्यपाल दिलाता है, ठीक है। पांचवा QUESTION बात करते हैं, मुख्य न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है, राष्ट्रपति दिलाता है। छठे QUESTION की बात करें, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है, मुख्य न्यायाधीश दिलाता है, सर्वोच्च न्यायालय का। सातवें QUESTION की बात करते हैं, प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है, राष्ट्रपति दिलाता है, ठीक है। कितने हो गए, सात QUESTION हो गए। उसके अलावा एक और कि जो है लोकसभा जो है उसको विघटित कौन कर सकता है, तो मुख्य लोकसभा को, ये आठवां QUESTION है ना हमारा, लोकसभा को विघटित कौन कर सकता है, राष्ट्रपति कर सकता है प्रधानमंत्री की सलाह पर। नौवां QUESTION की बात करते हैं, राज्यसभा जो है, राज्यसभा सॉरी राज्यसभा नहीं, QUESTION की बात करते हैं कि हमारी विधानसभा जो होती है उसको विघटित कौन कर सकता है। राज्य विधानसभा जो होती है उसको विघटित जो है राज्य, इसको जो है ना राज्यपाल कर सकता है मुख्यमंत्री की सलाह पे। नो QUESTION करा दिए भाई, ठीक है। एक दो QUESTION और बच गया, ये भी करा देता हूँ जो रिलेट करते हैं। पीछे QUESTION क्या कराया था, राष्ट्रपति जो है उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल तीनों की उम्र जो है ना पैंतीस साल होनी चाहिए, ठीक है। प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री कितनी होनी चाहिए, लोकसभा का लड़ सकता है तो मुख्यमंत्री जो है ना वो इक्कीस का रह सकता है। उसके अलावा प्रधानमंत्री की कितनी होनी चाहिए, पच्चीस साल, ठीक है। लोकसभा पच्चीस पे लड़ सकता है तो पच्चीस साल। राष्ट्रपति की मैंने बताई थी। मुख्य न्यायाधीश जो है वो पैंसठ साल तक जो है अपने पद पर बना रह सकता है, पैंसठ ईयर तक, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय का तो। और अगर उच्च न्यायालय की बात की जाए तो बासठ वर्ष तक, ठीक है। तो कितने QUESTION हो गए भाई, ग्यारह QUESTION करा दिए मैंने एक QUESTION में, इससे ज़्यादा कौन कराएगा, कोई नहीं कराएगा। जय जवान जय किसान और जय विज्ञान का नारा किसने दिया था भाई? अगर पढ़ ही रहे हो ना तो बहुत अच्छे से टिक के पढ़ो यहीं पे, ठीक है। अगर एक आदमी से पढ़ोगे ना तो बहुत बेहतर से पढ़ पाओगे, और मैं विश्वास दिलाता हूँ सिलेक्शन श्योर है। अगर ऐसे ही QUESTION देखते रहे आप लोग, मेरी वीडियो देखते रहे तो सिलेक्शन श्योर, ठीक है। जय जवान जय विज्ञान और का नारा जो है वो जय जवान जय किसान और जय विज्ञान का नारा किसने दिया? अब सोच रहे होगे अरे यार इतना तो पढ़ा है, जय जवान जय किसान, जय विज्ञान किसने दे दिया, ठीक है। अगर जिस लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा उनको तो पता है, जिन्होंने थोड़ा बहुत नहीं पढ़ा कोई बात नहीं भाई, मैं तुम्हारे जैसा ही था, ठीक है। अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ लेकिन मैं भी आपके जैसा ही था कभी, ठीक है, कोई बात नहीं है। तो आप आदमी किसी से तो सीखता है, मैंने और किसी से सीखा, आप मुझसे सीखो या फिर आप बुकों से सीखो। तो मैं यहाँ पे बताता हूँ, जय जवान जय किसान का तो दिया था भाई लाल बहादुर शास्त्री ने, हमारे दूसरे प्रधानमंत्री। जय विज्ञान उसमें किसने जोड़ दिया, अटल बिहारी वाजपेयी ने। अब याद कैसे रखोगे, ये बड़ी बात है। आपको पता होगा कि राजस्थान में जो पोकरण में जो पोकरण में परमाणु परीक्षण किया था, उसमें जो है ना उस टाइम में सबसे लीड पे कौन थे, सबसे लीड पे जो थे वो कौन थे, अटल बिहारी वाजपेयी थे। आपको इतना पता हो, अगर इतना भी पता है कि वो लीड में थे तो यही याद रख सकते हैं अटल बिहारी वाजपेयी वो व्यक्ति थे जिन्होंने जय जवान जय किसान और जय विज्ञान का नारा दे दिया था, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा IMPORTANT है। नेक्स्ट की बात कर लेते हैं, स्वतंत्रता संग्राम के में जो है वो गांधी जी ने कई बार कुछ प्रकार के अनशन किए थे, सत्याग्रह में, जेल में जाकर के, आमरण अनशन या फिर जल त्याग। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो है ना आमरण अनशन किए थे उन्होंने बहुत ज़्यादा। अब इस QUESTION में भी मैं आपको दो तीन QUESTION बताता हूँ, क्या क्या। पहला QUESTION ये बताता हूँ, देखो सबसे पहले जो है ना सत्याग्रह का प्रयोग गांधी जी ने कब किया, तो ये जो है ना उन्होंने किया था साउथ अफ्रीका में, ठीक है। दूसरा QUESTION, सत्याग्रह का उपयोग भारत में उन्होंने पहली बार किया कब किया था, तो चंपारण का जो उन्होंने पहला जो किया था उसमें किया था 1917 में। चंपारण आंदोलन जो हुआ था 1917 में, उसमें उन्होंने जो है वो सत्याग्रह का उपयोग किया था। तो तीन QUESTION तो मैंने इसी से बता दिए, बहुत ही IMPORTANT QUESTION था ये भी, ठीक है। लाल रक्त कणिकाएं किस भाग में बनती हैं भाई, अस्थि मज्जा, हृदय, गुर्दा या तितली। तो अस्थि मज्जा में लाल रक्त कणिकाएं बनती हैं। इसके अलावा एक दो चीज़ें और बता देता हूँ। डब्ल्यू बी सी क्या होता है, वाइट ब्लड सेल होता है, ठीक है। डब्ल्यू बी सी जो होता है ना वो वाइट ब्लड सेल होता है, और डब्ल्यू बी सी ही हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता देता है। डब्ल्यूबीसी अगर ज़्यादा हो जाती है तो भी हम बीमार पड़ जाते हैं और कम हो जाती है तो भी बीमार पड़ जाते हैं। तो ये जो है ना लिमिटेड होनी चाहिए। और डब्ल्यूबीसी जो है उनकी संख्या करोड़ों में होती है, ठीक है। ये बनती हैं फिर उसके बाद में मिट जाती हैं, मतलब जो है ख़त्म हो जाती है, फिर बनती है, फिर ख़त्म हो जाती है, इसी तरह से चलता रहता है। अगला QUESTION की बात कर लेते हैं, द्रोणाचार्य किस क्षेत्र में दिया जाता है? द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? द्रोणाचार्य की अगर बात करें दोस्तों तो यह जो है ना खेल प्रशिक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है। कोच को जो है ना द्रोणाचार्य दिया जाता है। आपने सुना होगा अर्जुन क्या नाम सुना होगा, और द्रोणाचार्य उनके गुरु थे, ठीक है। तो द्रोणाचार्य गुरु थे तो गुरु को ही देंगे ना, तो गुरु कौन होता है? कोच होता है, ठीक है। अर्जुन कौन था? शिष्य था, तो शिष्य मतलब खिलाड़ी, तो खिलाड़ी को जो है ना वो अर्जुन पुरस्कार और उसके गुरु या कोच को जो है वो द्रोणाचार्य पुरस्कार। हो गया ना भाई, रिलेट हो गया याद, कोई बात नहीं। अगला QUESTION की बात कर लेते हैं, ऐसे ही याद करते रहिए और वीडियो को लाइक करते रहिए भाई, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर किया करो, ठीक है। ऐसे कैसे पता चलेगा कि भाई खुश हो? वीडियो तो सभी देखते हैं, आप लाइक करोगे तभी तो पता चलेगा, और कमेंट करोगे तो बहुत बड़ी बात है। एक जिला एक उत्पाद योजना जो है ना वो किसने शुरू की थी? यहाँ से आगे भी CURRENT अफेयर के QUESTION. अब तीस QUESTION हमने कर लिए, तीस QUESTION में से जिसने पच्चीस QUESTION है ना सही आंसर दिया ना उसका सिलेक्शन तो गारंटेड है, कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। पच्चीस QUESTION जिसने सही किए वो गारंटेड। और अभी CURRENT अफेयर के हैं छः QUESTION, छः QUESTION में से अगर आपने चार QUESTION के आंसर दे दिए तो भाई फिक्स हो गया कि आप ही अगले वर्दी लगाने वाले बंदे हो। कोई बात नहीं, अब QUESTION करते हैं, पहले जो है पहले पढ़ाई है, बाद में हम खुशियाँ मनाएंगे। एक जिला एक उत्पाद योजना किस राज्य में शुरू की गई? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक या फिर उत्तर प्रदेश? तो भाई इसका राइट आंसर जो है ना उत्तर प्रदेश में शुरू की गई थी योजना। नेक्स्ट QUESTION पूछा गया था, स्मार्ट सिटी मिशन कब शुरू किया गया था? तो 25 जून 2015 को जो है स्मार्ट सिटी मिशन शुरू किया गया था, ध्यान रखिएगा 25 जून को, ठीक है। नेक्स्ट QUESTION की बात कर लेते हैं, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जापानी इन्फोसिस की रोकथाम और उपचार के लिए यूनिसेफ के सहयोग से कौन सा अभियान चलाया गया? उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जापानी सॉरी इफे इसेफेटाइल्स इसेफेटालिटिस जो है अभियान जो है वो उपचार के लिए यूनिसेफ के सहयोग से कौन सा अभियान चलाया गया? तो ऑपरेशन दस्तक जो है वो चलाया गया था। तो हमने तीन QUESTION कर लिए CURRENT अफेयर के, और कितने QUESTION आपके सही हुए हैं ये बड़ी बात है। फरवरी 2018 में सिगरेट की खुदरा बिक्री पर किस प्रदेश ने रोक लगाई थी? तो भाई इस पे जो है ना रोक बिहार ने लगाई थी, ठीक है। ये जो है ना उत्तर प्रदेश का जो है वो आ, कौन सा है सीमा के लगाता है साथ में, तो वो राज्य है, तो बिहार ने ये रोक लगाई थी। और अगला जो है हमारा अमेरिका की एक रिपोर्ट के अनुसार जो है किस देश में धार्मिक स्वतंत्रता ना के बराबर है? तो बांग्लादेश, सीरिया, पाकिस्तान या फिर उत्तरी कोरिया। तो भाई पाकिस्तान जो है ना करेक्ट आंसर है। हालांकि और देशों में भी जो है धार्मिक स्वतंत्रता नहीं रही है इतनी जो इतनी पहले थी, लेकिन इसका आंसर जो है ना वो पाकिस्तान है।
अगर वैसे तो हम बात करें ना, सीरिया में भी हालात बहुत ज़्यादा ख़राब है, सीरिया में भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, लेकिन इसका आंसर तो पाकिस्तान ही है भाई। उत्तरी कोरिया जो है ना उसके किम जोंग जो है वो उसके लीडर हैं, वहाँ पे भी धार्मिक, वहाँ पे स्वतंत्रता नहीं है, लेकिन धार्मिक स्वतंत्रता है वहाँ पे, ठीक है। अगला QUESTION की बात कर लेते हैं, भारत की सबसे लंबी सुरंग की बात करते हैं। भारत की सबसे लंबी सुरंग जो है ना वो सड़क सुरंग जो है, सड़क सुरंग है ये सबसे लंबी, चे, चेनानी नासरी सुरंग है ये, ठीक है। कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में है। और ये जो है ना किस किस को मिलाती है? उधमपुर जिले को रामबन जिले से मिलाती है और 9.2 किलोमीटर है, ठीक है, 9.2 किलोमीटर है ये पहाड़ के अंदर, ठीक है। तो ये बहुत ही IMPORTANT था। और ये है भाई लास्ट QUESTION, सैंतीस QUESTION हो गए। सैंतीस में से जिसने अट्ठाईस से तीस QUESTION करेक्ट आंसर दे दिया ना, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना भाई हमने दे दिया, ठीक है। बहुत प्रसन्नता होगी मुझे भी और आप लोगों को भी। उत्तर प्रदेश इन्वेस्टर समिट 2018 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो 21-22 फरवरी 2018 को लखनऊ में किया गया था। तो ये हो गए हमारे सैंतीस QUESTION. मुझे उम्मीद करता हूँ मैं कि ये वीडियो जो है ना आप लोगों को पसंद आएगी और वीडियो को लाइक करे बगैर मत जाना। और इसके अलावा अब आप बोलोगे कि मैथ कहाँ से करें, भाई मैथ की मैं क्लासेस दे तो रहा हूँ, प्रॉब्लम ये है कि आप लोग जो है ना वीडियो को लास्ट तक नहीं देखते, आधा देख के बंद हो जाते हो। अब भाई जब तुम थोड़ी सी वीडियो देखोगे तो तुम्हें जो है कैसे पसंद आ जाएगी? तुम मैथ से भाग रहे हो यार, जब भागोगे तो कैसे वीडियो तुमको पसंद आएगी? आप कोई चीज़ को टिक करके समझोगे ना तभी तो चीज़ें समझ में आती हैं। अब एक मिनट वीडियो को नहीं देखते और फिर बोलते हो मैथ समझ में नहीं आ रही, कैसे समझ में आ जाएगी भाई? कोई जादू का गोला थोड़ी ना है, किसी भी टीचर के पास नहीं होता वो। कम से कम आप उसको 10 से 15 मिनट तो दो, ना समझ में आए तो फिर बोलो, और बोलो भी तो नीचे कमेंट में लिख दिया करो कि सर ये चीज़ नहीं समझ में आ रही, तभी तो मैं आपको और बेहतर से समझ समझा पाऊंगा, ऐसे कैसे समझ में आएगी। तो आप भाई ना, अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए चैनल को तो subscribe कीजिए कीजिए, फ्री पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं study for dream चैनल के साथ में, ठीक है। और study for dream चैनल में आप जुड़ सकते हैं यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, इंस्टाग्राम पे और उसके बाद में फेसबुक पे और ट्विटर पे, ठीक है। और अवधेश चौधरी जो हैं वो जो है हमारे सपोर्ट के साथ, मैं उनके सपोर्ट में हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना आपको एसएससी POLICE और रेलवे के जो है वो नोट्स भी मिल जाएंगे। तो कमेंट कीजिए और वीडियो कैसी लगी, इंतज़ार कीजिए, अगली वीडियो भी आएगी लेकिन आपके कमेंट के बाद। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, और थैंक्स फॉर वाचिंग। आपको वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ। Okay, thanks for watching, bye bye.